आप लोगों को क्या लगता है ये खरी उतर पाई होगी? नहीं पता, चलो मैं आज आप लोगों को बताता हूं। उससे पहले होली और शब बारात की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। अच्छे से आप लोग इस फेस्टिवल को सेलिब्रेट करें। तो आज हम लोग करने वाले हैं Maa Devrani Beti Jethani part two web series की रिव्यू जो Ullu ऐप की है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मोहित को इंट्रो लेकर आने दो।
तो मोहित भाई इंट्रो लेकर आ जा डूड।
तो अब अगर मैं इस पार्ट को एक लाइन में एक्सप्लेन करूं तो इसका जो पार्ट टू था वो एकदम क्वाइट डिसेंट था। यहाँ पे कुछ भी ज़्यादा खास देखने को नहीं मिला। अगर ये लोग चाहते तो और भी ज़्यादा खास बना सकते थे, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। खास करके अगर हम लोग सपना और दीपक वाले सीन को देखें, जिस तरीके से इनका कलेश हो रहा था, अगर Ullu वाले चाहते हैं तो इसे और भी ज़्यादा निखार सकते थे, लेकिन इन्होंने ऐसा नहीं किया। भाई काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा मुझे इस सीन को देखकर। मैंने इस सीरीज से उम्मीदें लगाई थी, क्यों? क्योंकि हम लोगों को इसमें एक अनएक्सपेक्टेड क्रॉस कनेक्शन देखने को मिल रहा था। वो तो हम लोगों को देखने को मिला, लेकिन वो लंबे देर तक नहीं चला। अब अगर हम लोग देखें तो इसका सीजन टू भी आ सकता है और नहीं भी आ सकता है, क्योंकि सीरीज की जो स्टोरी है वो कंटिन्यू भी हो सकती है और नहीं भी। देखो अब हम लोग यहाँ पे कंफर्म नहीं कह सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। आगे चल के देखते हैं हम लोगों को क्या देखने को मिलता है। तो इस सीरीज को आज ही मतलब अट्ठारह मार्च को रिलीज कर दी गई है Ullu के प्लेटफॉर्म पर, और इसमें आप लोगों को टोटल दो एपिसोड देखने को मिलते हैं। अब देखो यहाँ पे आप लोगों को ऐसा लगता है या नहीं, लेकिन पर्सनली मुझे लगता है कि Priya gamre Ullu की सीरीज में एक्टिंग के मामले में काफी ज्यादा आगे निकल गई हैं। इनको कोई सा भी सीन दे दो, ये उस सीन में एकदम खरी उतरती हैं। अब आप लोगों को क्या लगता है, आप मेरी इस बात से सहमत हो या फिर नहीं, ये मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अब बात करें स्टोरी की, तो स्टोरी में हम लोगों ने देखा था कि रौनक और सपना एक दूसरे से काफी ज्यादा प्यार करने लगे थे, और यहाँ पे रौनक ने फैसला लिया था कि मैं अपने फादर को इस प्यार के बारे में बताऊंगा। अब इस पार्ट टू में रौनक सपना को लेकर निकल गया है अपने फादर के पास ये बताने के लिए कि हम लोग एक दूसरे से प्यार करते हैं और आगे चल के हम लोग शादी भी करने वाले हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, अगर आप लोगों को जानना है तो सीरीज आप लोगों को देखनी होगी। फिर आगे चल के एक दिक्कत और आएगी जब मिष्टी बासु को पता चलेगा कि मेरी माँ मेरी घर की ही बहू बनने वाली है। अब जब मिष्टी बासु के साथ साथ सारे घर वालों को पता चलेगा कि इनका क्या चल रहा है, तो सीरीज में क्या होगा, सपना की जिंदगी किधर का मोड़ करेगी, अगर आप लोगों को जानना है तो सीरीज आपको देखनी होगी। अगर आप लोग सीरीज में सीन ढूंढते हो तो उसमें आप लोगों को निराशा ही हाथ लगने वाली है। अगर स्टोरी देखते हो तो कहीं ना कहीं वो थोड़ी अच्छी साबित होगी। तो भाई लोग अब आप लोगों के हाथ में है कि आप लोगों को क्या करना है, सीरीज देखना है या फिर नहीं। और मैं जाते जाते एक बात आप लोगों को और बता दूं, गुड गर्ल ब्राइड नाइट जो वेब सीरीज थी जो आज रिलीज होने वाली थी वो साढ़े छह बजे रिलीज होगी। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो ईडन रोज के लिए तो आप लोग इस सीरीज को जाकर देख सकते हो। तो बस ये थी वो रिव्यू और ये था एक छोटा सा अपडेट जो आप लोगों को बताना था। तो इसी के साथ मैं चलता हूं, मिलता हूं आप लोगों से किसी अपनी अगली वीडियो।